मैंने आप लोगों को बहुत सारी डार्ट सरकल से रिलेटिड वीडियो दी है आप लोगों को काफी पसंद आई है बहुत लोगों को benefit भी मिला है लेकिन फिर भी इका दुका कमांट मुझे ऐसा मिल रहा है जिसमें आप लोग लिख रहे हैं कि आपकी आँखें अंदर की तरफ चले गई है चाहते हुए भी ठीक नहीं हो रही है बहुत सारी ग्रेलू चीज़ें लगा के देख लिए हैं फिर भी आपको कोई रिजल्ट नहीं मेर रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपको बाहर से केर करनी है और ज्यादा आपको अंदर से केर करनी है अगर आप अंदर से अपनी आँखों की केर करेंगे तो आपकी आँखें दो से तीन महीने में बाहर आजाएगी मतलब एक अठी सी शेप में आजाएगी जो ही गड़े आचुके हैं यह पर्मानेंटली चले जाएगी डार्कमेस है तो भी अंदर वाले ट्रीटमेंट से आपकी डार्कमेस चले जाएगी तो इसी टोपिक पे आज हम बात करने वाले हैं मैं आप लोगों को बना के दूँगी एक ऐसी क्रीम जिसका यूज आपको बा को पसंद आ जाएगे तो फ्लीज वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल ही बन जाएगा तो चले फिर सबसे पहले बनाते हैं हम अपने आज की क्रीम बनाने के लिए आपको लेना है अलोविरा जेल जेल के बिना आपकी क्रीम नहीं बन सकते ह होती है जो आपकी लुट स्किन को टाइट करता है आपके फाइन रिंकल्स को भणने में आपकी हैल्प करता है यह आपकी स्किन पे कुलिंग एफेक्ट भी छोड़के जाता है बहुत ही चीप सा कोमन सा इंगरीरेंट से हैं जो हर घर में एविलेबल होता है हर किसी के पास फिर आपको इसके अंदर डाल देना है आल्मंड ओईल किसी भी ब्रैंट का ले सकते हैं यहाप कोई option नहीं है कि आप coconut डाल सकते हैं या फिर आप ओलिव ओईल डाल सकते हैं आपको यहाँ पे आल्मंड ओईल ही लेना है क्योंकि यह वाइटमीन इसे भरा होता है और यह तो यह क्रीम आपकी आंखों में एक नई जान डाल देगा, आपकी आंखों को फ्रेस बनाने में आपकी हल्प करेगा, और आपकी आंखों के लिए बहुत ही प्यारी क्रीम है, अगर आप इसका लगातार यूज करते हैं, तो अच्छा जो यह क्रीम है ना, आप इसको 15-20 दिन के लिए फ्रीज के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं, तूरंत फ्रीज में से निकाले, इसको लगाएं, जैसे जैसे आप ठंडी-ठंडी सी लगाएंगे ना, तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा, और वापिस फिर से आपको यह क्रीम फ्रीज के अंदर रख देनी है, तो ध्यान रहे कि आप इस क्रीम को लगा के धूक में नहीं जा सकते हैं, अगर आप घर पे ही हैं, तो बैस है, अगर आप बाहर जाते हैं, तो आप वहां से आने के बाद इस क्रीम को लगा सकते हैं, और रात को सोने से पहले तो यह क्रीम आपको अपने आँखों पे लगाने ह तो ड्रिंग बनाने के लिए आपको चाहिए होगा एक गिलास दूद जी हाँ दूद क्योंकि दूद के अंदर प्रोटेन भरपूर होता है दूद के अंदर सारे न्युटिशन्स होते हैं अगर आप दही नहीं खाते हैं, पनीर नहीं खाते हैं तो दूद आपकी हर एक कम्य को पूरी कर सकता है, दूद आपकी आँखों को अट्रैक्टिव बना सकता है, दूद आपकी स्किन को फ्लोलास बना सकता है, इसलिए हर महीला को दिन में एक गिलास दूद जरूर पिना चाहिए, इसलिए आपकी हडियां भी मजबूत होती है, आ आपके आँखे जो लेने हैं? रात को सोने से पहले आपको छहे बदाम खाने है और पीना है ठीक है? सिर्फ इतना साही करना है जब आप इसको लगातार करेंगे ना 2-3 महीने के लिए तो आपकी आंखों पे आपको बहुत अच्छा असर होता हुआ दिखाई दिगा अगर आपके पास आलमंड नहीं है आप आलमंड नहीं ले सकते हैं तो जो हमने हमारी क्रीम में ओईल डाला था ना बदाम रोगन तो आप उसकी 10-15 डूप दूदी अंदर डाल सकते हैं और उस दूद को आप पी सकते हैं ऐसा करने पे भी आपको सिम वैसा ही रिजल्ट तो आपको क्रीम हर रोज लगानी है दो टाइम हर रोज एक ग्लास दूद के साथ बदाम नहीं तो आप बदाम रोगन उसके अंदर डाल के पी लिजिए गा और फिर जैसा भी एक महिने के बाद आपका रजल्ट होगा वो मेरे साथ आपको शेयर करना है यह था आज का पाने प्ये खुश रहें खुश रहें बबाय